अधिकरण पर किसानों का निश्चित कालीन धर्णा शुरू तो लीजबैक आवादी निस्तारण समेथ कई मांगों को लेकर धर्णा दिया जा रहा है दस प्रतीशत विक्सित भूखंड की मांग को लेकर भी धर्णा जारी तो धर्णी को देखते हुए कई इलाकों में रूट डाइबर्जन किया गया है तो यह बड़ी कबर ग्रेटर नौइडा से आपको बता रहे पराधिकरण पर किसानों का यह निश्चित कालीन धर्णा शुरू हो गया है कित्ती बड़ी संख्यामी किसान लाल जिंटा हाथ में लेकर किस तरह से अपना विरोध दर्ण कराते हुए तो यहाँ पर किसानों की मांग लीजबैक आबादी निस्तारण समेत कई मांगे जो हैं वो यहाँ पर किसानों की तरह से रखी गई हैं दस प्रतीशत विक्सित भूखंड की मांग को लेकर यह धर्णा प्रदर्शन इनका जारी तो कई लाकों में रूट डाइवर्जन किया गया है क्योंकि जिस तरह से बड़ी संख्यामी किसान यहाँ पर खटा हुए ऐसे में लोगों को आवजाही में दिक्कत ना हो इसको लेकर यह डाइवर्जन किया गया समवध आता आमिद चौदरी अबारे साथ पोल लाइन पर जुर गया प्रादिकरण पर किसानों का निश्चित काली इंदरना शुरू कई रूट डाइवर्जन भी क्या जानकारी देखें किसानोंने आंदोलन करने की कल ही जिला प्रशाथन को जानकारी दे रही थी और उसको देखते हुए आम लोगों को परिशानी ना हो तमाम वो रूट सहां से किसानों का प्रशाथन और रेली निकलते हुए आई थी उसको डाइवर्ट कर दिया जाया था बारी संक्या में जो किसान है वो गेट नोडा प्रशाथन के गेट पर पहुँचे फिलाल गेट को पूरी तरीके से बंद कर दिया और तमाम महिला किसान और पुरूष किसान प्रशाथन के सामने नारे बाजी करना है इन लोगों का साथ तोर पर कहना है कि पिछले जिनों धरना दिया गया था और धरने के बाद गेट नोडा प्रशाथन को पत्र निखा था लेकिन उस पत्र का स्टेटस अभी तक अधिकारियों दुआरा नहीं बताया जा रहा है अधिकारियों पर किसानों की अंदेखी करने का आरोप लगाते वे धरना प्रशाथन सुरू किया है किसानों ने साफ तोर पर यह ऐलान किया है कि जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं होगी प्रादिगन के गेट पर इसी तरीके से धरना प्रशाथन जारी रखेंगे अब पुलिश के भी तमाम अधिकारिया मोगे पर मौजूद हैं प्रादिगन के अधिकारियों से वारता कराने की शुरूआत की जानी है प्रादिगन के अधिकारियों से बास्चीत की जारी है कि जो भी इनकी मांगे उनको लेकर वारता कराई जाए और सहमती हो लेकिन किसानों ने ये बात बिल्कुल इसपर्स कर दी कि जब तक मांगे पूरी नहीं होंगी तब सक धर्णा प्रज़सन इसी तरीके से जारी रहेगा बिल्कुल और साथी साथ अमित क्योंकि जिस तरह से हम तस्वीरों में भी देख पा रहे हैं किती बड़ी संक्या भी प्राधिकरण में अपना यहां पर विरोध दर्ज कराते हुए ये किसान और इसी को देखते हुए रूट डाइवर्जन भी किया गया है कौन कौन से वो इ दादरी और इसके आसपास के इलाखों से आने वाले जो भी रूट पेठा नोड़ा प्राधिकरण गोल्चकर पकाते हैं वह आने वाले तमाम रूट को डाइवर्ट किया गया था जिसने भी गाडियां उनको बेकलफिक मारगो से निकाला गया है ट्रैफिक पुलिस को उनों गेट पर पुलिस को तैनाज किया गया है बेरिकेटिंग की गई है ताकि प्राधिकरण के अंदर गुसकर तोड़ पोड़ किसान ना करपाएं हाला कि सांती पुन प्रजासन करने का किसानों की तरफ से वादा किया था लेकिन पाफी जखका मुक्ती भी देखने को मि किसान कब तक इधर ना जारी रखते है फिलाल बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए आमर्ट